बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro tak dot com.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज हम बात करेंगे उन राशियों की जो राशियां स्वभाव से जलीय होती हैं, जिन राशियों के अंदर जल तत्व पाया जाता है। उन राशियों की ताकत क्या है, कमजोरी क्या है, खूबी क्या है, इस विषय पर बात करेंगे। जिन घरों में जल की बर्बादी होती है, पानी बेवजह बर्बाद किया जाता है, ऐसे घरों में ज्यादातर पैसा, ज्यादातर धन बीमारियों में ही बर्बाद होता है। सबसे पहले जानते हैं कि जल की तीन राशियां कौन सी हैं और जल की इन राशियों का ज्योतिषीय महत्व क्या है। देखिए, ज्योतिष में पांच तत्वों का अध्ययन किया जाता है: अग्नि, जल, पृथ्वी, वायु और आकाश। इसी क्रम में राशियों को चार तत्वों में बांटा गया है: जल तत्व, पृथ्वी तत्व, अग्नि तत्व और वायु तत्व। आकाश तत्व की कोई राशि नहीं है, लेकिन इसको कुंभ राशि के निकट समझ सकते हैं। जल तत्व की तीन राशियां हैं: कर्क राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि। ये राशियां जल के स्वभाव की हैं और चंद्रमा का इनसे गहरा संबंध है। ये राशियां ज्ञान, कल्पना और उदारता की राशियां मानी जाती हैं। बात करते हैं जल तत्व की पहली राशि के बारे में, जिसे कहते हैं कर्क राशि। कर्क राशि का स्वामी स्वयं चंद्रमा है और कर्क राशि बड़ी सुंदर और बहुत चंचल राशि मानी जाती है। इस राशि में कल्पना, सौंदर्य, दया और ज्ञान पाया जाता है। इस राशि की सबसे बड़ी समस्या है कि ये लोग बहुत ज्यादा भावुक, बहुत ज्यादा इमोशनल होते हैं। इस राशि में वैवाहिक जीवन और प्रेम का जीवन अक्सर अच्छा नहीं होता। कर्क राशि वालों को सलाह लेकर के एक ओपल या एक मोती धारण करना अच्छा रहता है और कर्क राशि वालों को जितना संभव हो सके यथाशक्ति भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए।
अब जानते हैं जल तत्व की दूसरी राशि के बारे में, जिसे कहते हैं वृश्चिक। वृश्चिक राशि के जो स्वामी हैं वो हैं मंगल, और चंद्रमा इस राशि में बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं। इस राशि के पास कला, लेखन, शिक्षा और राजनीति का गुण होता है। वृश्चिक राशि के लोग अक्सर बहुत अच्छे डॉक्टर भी होते हैं। इस राशि वालों को अक्सर माता का सुख नहीं मिल पाता, लेकिन इनको अक्सर जीवन साथी अच्छा मिल जाता है। इनकी सबसे बड़ी समस्या है प्रतिशोधात्मक प्रवृत्ति, बदला लेने की आदत। इनको सलाह लेकर के एक मूंगा या माणिक्य पहनना चाहिए और शिव जी की उपासना जरूर करनी चाहिए, उससे इनका जीवन अच्छा बना रहता है। अब जानते हैं जल तत्व की तीसरी राशि के बारे में, जिसका नाम है मीन राशि। मीन राशि के जो स्वामी हैं वो हैं बृहस्पति, और चंद्रमा यहां बिल्कुल बैलेंस होते हैं, बिल्कुल संतुलित होते हैं। मीन राशि वालों के पास ज्ञान, ग्लैमर, कला और शिक्षा का गुण होता है। इस राशि के लोग बड़े अच्छे हीलर होते हैं, दूसरे की समस्याओं को बहुत जल्दी सॉल्व करना जानते हैं। ये अक्सर युवावस्था में भटक जाते हैं, लेकिन बाद में सही दिशा पा करके खूब तरक्की करते हैं। इनकी सबसे बड़ी समस्या होती है हर चीज को परफेक्ट करना चाहते हैं। इन लोगों को सलाह लेकर के एक मोती या पन्ना धारण करना चाहिए और मीन राशि वालों को भी भगवान शिव की उपासना जरूर करनी चाहिए। तो आज हमने जल की तीनों राशियों की बात की। अब जान लेते हैं क्या है आज की सलाह। जहां पर भी घर में पूजा स्थान बनाया हुआ है वहां लोटे में या गिलास में हमेशा पानी भर करके रखिए। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और घर के लोगों का स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहेगा।